सड़क के बीचों बीच अगर आपने खंबा नहीं देखा तो आप ये खंबा देख सकते हैं कि किस परकार से सड़क के बीचों बीच खड़ा है और उपर से जा रही है हाई वोल्टेस तार कभी भी कोई भी हाथसा हो सकता है हाथसा हो सकता है नहीं हाथसा हो जाएगा ये दे जो को आप जादा से जादा शियर रवश्य करें ताकि ये तस्वीरे करनाल डीसी तक पहुंचाई जा सके आप ये देख सकते हैं उपर हाई वोल्टेस तार है और नीचे से ये खंबा जो है ये तूटने वाला है और किस परकार से काफी गाडिया जो है इस सडक से उजरती है सडक के बिलकुल बीचो बीच ये जो खंबा है वो यहां पर दिखाई दे रहा है और काफी लोगों की यहां पर मवजूदगी देखी जारी है काफी नराजगी भी देखी जारी है कि आखिरकार सीम सिटी करनाल में काम किस परकार से हो रही है कुछ एक लोग हमारे साथ परिमाल नारा आना कोई आना बहुत दिक्कत है जी खंबा बीच में कैसे आए ये कैसे आज रवता जो में दूसरी गरी में तया जो ये खंबा शड़क पहले बना दी और ये खंबा बाद में गड़ा है और सड़के बीच वीच आगया और तुटटा हुआ है और ये कभी भी गड़ना हो सकती है और ये आई वोल्टेज की तार गई अपर से 33,000 के वीगी और सीवे कलोनी वालों के लिए सबी आम रास्ता है समझो कहना मैं सारे सहर का यह अंडर पास और के भी जाते हैं लोग और ये खंबा जो है ये कभी भी तूट सकता है तो सब भाविक है कि कोई किने वीगल मारी हो तो च्रॉब करते हैं यहां किसने मारी है कोई मारी है वह आइञ घृते वारे में एक मिजा काण मेरी कर ने आज है पूटे गाना तो ऊबीच भीच में तूट एगा तो है टूटने के बादी दोहासता ऐसा आगे हो तेटी हजार के वह लीए उपर इसलिए क्या जो नुफसान हो सकता है लोगों का हमारा भी नुफसान हो हमारे पास हमारे पास हम तो नजदी की है इसके तो इसलिए हम सरकार से बुजार्श करेंगे कि जल से जल इसको इसको इस रजबायरोड शीव कलोनी है जी कितने साल से आप रह रहे हैं तो बाई साब ये आप देख लीजिए हालाद देख लीजिए ये शीव कलोनी रजवाए की इस वक्त हम आपको ये तस्वीरे दिखा रहे हैं खंबा सडक के बिलकुल बीचो बीच और तूटने की कागार में है और उपर आप देख सकते हैं हाई वोल्टेज की तार है कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है बरसात के दिन है और बरसात के दिन में अगर ये खंबा गिर जाता है नीचे गिर जाता है तो एक बहुत बड़ हादसा हो सकता है जितने भी लोग हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें ताकि करनाल डीसी तक जो है इस बात को पहुंचाया जा सके कि आखिरकार ये खंबा ठीक कब होगा क्या कुछ कहना चाहेंगे सभी आपके फोलवर्स को सभी को नमस्कार और जितने भी खंबे खड़े हैं सारी सड़कों के बीच बीच खड़े हैं और मेरी सरकार से यह अपील है इन खंबे को यह तो ठीक कर जाए और इसको साइड में कर जाए और यहां पर ना था कोई सफाई वाड़ा था और ना को चाहते हैं यहां पर गिया आपने सोचाले यह बंद पड़िया चिसका ताला लगा हुआ और आपना जो रच बायरोड है कई जाये तो कोई सुनाई ने कर ता हमारी हम इनने काई पर कमप्लेंट भी करी है कोई सुनाई नहीं मळी जाये है आमने अइसलिए saadak के बीचों bीच में और बताय जा रहा है कोई ट्रक वाला ठक्र मार जाता है तो सडक के बीच में होगा तो ट्रक वाला असम्पाविक है ठक्र भी बी मार जाएगा जब एक बताओ जाग यहाँ पर सडक के रस्ता नहीं होगा और फिर आपने सड़क बढ़ने थी वो इस और जरूर ध्यान दे क्योंकि बरसाती दिन है और ऐसे में अगर खंबा गिर जाता है तो फिर बहुत मुसीबत जेलनी पड़ सकती है वाडवासियों को तो जितने भी लोग हमारी इस वीडियो को आप शेयर भी वशेकरे शिकायत दी थी आपने पारशत को शिकायत दी को बिचे के हैं नहीं को रिस्पोंस अуль नेयृबिया मेर को तो कब जइन है रसाती दिन है पारा बिलकुल पी कख्खे होते मैंक Assamayyaya देखो जो जओ तो किसी का नू justification लग किसी के डखकन टुटन है किसी के मैंॉल टूटा किसी का कुछ यह डखकन है नहीं और यहां पे कोई राजको लाइट की समस्झ से बहुत तग रिया जो खंबे साइड में करें और सड़क जो भीज में टूटीं हो जो आपे खंबे रखें वो ना बनाए जितने भी यहां यह चोई नहीं पर यहां पर यहां पर वह पता है कोई लोगा देको कितना ना कोई नहीं आप रिसकोंस मिलता कि लगातार इसी लेन के अगर हम बात करें तो दस खंबे ऐसे हैं जो सड़क के बिल्कुल बीचो बीच लगे हुए हैं और अब आप देख सकते हैं कि किस परकार से जो खंबा है वो निचे से तूटने की कागार में है तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को आप जाला से शियर करें और उपर से हाई बोल्टेस तार गुजरती हुई नजर आ रही है अगर बरसात के बरसात आती है और पानी भी के लोग कह रहे हैं कि यह इकठा हो जाता है और अगर यह खंबा तूट गया तो एक बड़ा हाथसा जरूर हो सकता है बिजली विभाक से निवेदन है कि इस और वो ध्यान जरूर दें क्योंकि हाथसा कभी भी हो सकता है तो वीडियो को देखने वाले वीडियो को जादा से जादा शियर करें और आपकी अपनी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर डालिएगा अब डेडा को देते रहेगे आप इसे तरिके से बने रहेगा करनाल नियूस टोडिको